Hello guys, welcome to electricaldose. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम SPMCIL का एप्लीकेशन FORM कैसे भरा जाता है इस चीज़ के बारे में जानेंगे। मैं आपको MOBILE के माध्यम से S M P, SPMCIL का FORM कैसे भरें इसके बारे में डिटेल में वीडियो बना रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मेरी पिछली वीडियो पे कमेंट किया था कि सर SPMCIL का FORM कैसे भरें। कई लोग कहते हैं MOBILE में FORM खुल नहीं रहा, ओपन नहीं हो रहा है, तो कैसे क्या करें। तो दोस्तों ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है जो SPMCIL का FORM MOBILE फ़ोन से भरना चाहते हैं या फिर जो भी परेशानियां आ रही हैं उनको FORM को फिलअप करने में। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों SPMCIL का जब डिटेल NOTIFICATION आया था दोस्तों, उसके से रिलेटेड भी मैंने वीडियो बनाई थी कि कौन-कौन से लोग इसके लिए एलिजिबल हैं, कौन-कौन सी ट्रेड्स के लोग एलिजिबल हैं, क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या-क्या है, इन सारी चीज़ों के बारे में मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाई है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक मैं दे दूंगा जहां से आप जान सकते हैं कि आप इस FORM को भरने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है। दोस्तों हम हैं SPMCIL की ऑफिशियल वेबसाइट पे और इस पेज पे आने का लिंक दोस्तों मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो पहले आप ये करना होगा, उस लिंक पे क्लिक कर देंगे और या फिर उस लिंक को कॉपी करके आप गूगल क्रोम में डायरेक्ट आके गूगल क्रोम में उस लिंक पर लिंक को पेस्ट करके डायरेक्ट इस पेज पे आ सकते हैं। दोस्तों इस पेज पे आने के बाद आपको ये यही इंटरफेस आपको दिखेगा और यहाँ पे आपको क्लोज करना होगा। जी क्लोज लिखा हुआ है, क्लोज करना होगा। दोस्तों आप यहाँ पे जैसे ही आप आएंगे, इसके बाद नीचे कैरियर सेक्शन में दोस्तों आप आए और यहाँ पे देखिए जो पहली रिक्रूटमेंट है दोस्तों, recruitment of welfare officer supervisor various discipline and junior draftsman, यहीं पे दोस्तों आपको आना है और यहाँ पे क्लिक हियर टू अप्लाई। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक हियर टू अप्लाई करेंगे उस, उस टाइम क्या होगा, आपको एक नया पेज खुल के आएगा। लेकिन यहाँ पे ही पहला जो इशू आ रहा है लोगों को यहीं पे आ रहा है। देखिए दोस्तों, अगर आप अपने फोन को नॉर्मली पोर्ट्रेट मोड में लिए हुए हैं तो अगर पोर्ट्रेट मोड का क्या मतलब हुआ, पोर्ट्रेट मोड का मतलब, मतलब ये हुआ दोस्तों कि जैसे आप नॉर्मली फोन को यूज करते हैं जिस तरह हाथ में लेके, वो पोर्ट्रेट मोड हुआ। अगर आप पोर्ट्रेट मोड में लेके इस FORM को फिलअप कर रहे हैं तो आपको इशू हो सकता है। आपको लैंडस्केप मोड में करना है, आपको लैंडस्केप मोड में ऑटो रोटेशन को ऑफ करना है, ऑन करना है और लैंडस्केप मोड में फोन को करना है। जैसे आप यूट्यूब पे कोई वीडियो देखते हैं या फिर कोई मूवीज देखते हैं, जिस मोड में आप फोन को रखते हैं या जिस सिचुएशन में आप फोन को रखते हैं उसे ही लैंडस्केप मोड कहते हैं। अगर आप लैंडस्केप मोड में फोन को नहीं रखते तो कुछ आपको इस तरह का इंटरफेस सामने आएगा, मैं आपको दिखा देता हूं। गाइज अगर आप फोन को पोर्ट्रेट मोड में चला रहे हैं तो मतलब फोन जिस तरह फोन में पकड़ते, हाथ से पकड़ते हैं उस तरह ही मोड में अगर फोन को लिए हो तो आपको इस तरह दिखा, दिखाई देगा स्क्रीन पे, this website is visual only in landscape mode. तो आपको फोन को लैंडस्केप मोड में करना होगा। जिस तरह आप मूवीज को देखते हैं या यूट्यूब पे कोई मूवी, यूट्यूब पे जो कोई भी, कोई भी वीडियो देखते हैं उसको आप जिस मोड में या फिर जिस सिचुएशन में फोन को रख के देखते हैं उस मोड में करना होगा, तब जाके आपको ये FORM खुला ओपन होगा।
दोस्तों, जैसे ही हमने APPLY Online पे क्लिक किया, हमारे पास ये पेज ओपन होके आया। अगर आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो यहाँ पे डायरेक्ट आप रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड लिख के फॉर्म को फिलअप आगे कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप नए हैं, रजिस्ट्रेशन नहीं किया है आपने, तो click here for new registration, इस पे क्लिक करना है। मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, इसके बाद देखता हूँ कि कौन सा पेज ओपन होकर आ रहा है। दोस्तों यहाँ पे पहला बेसिक इन्फॉर्मेशन वाला पेज ओपन आके ओपन होकर आ रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं आप basic information, photo and signature, details, preview and uploads, जो जो चीजें अपलोड करनी होगी इसका पेमेंट आपको करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको अपना name, first name, confirm first name, middle name अगर आपका है कोई तो वो भी आपको टाइप करना होगा। इसी तरह confirm middle name, last name, और अब फिर आपको एक बार फिर से फुल नेम होना चाहिए और मोबाइल नंबर दोस्तों आपको डालना है, मतलब जनरल इन्फॉर्मेशन जो आप हर फॉर्म में आपको चाहिए होती है, अल्टरनेट डालनी है। फिर ईमेल आईडी, दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा कि ईमेल आईडी और MOBILE फ़ोन नंबर जो आप डालें और अपना नाम एकदम सही से डालें, क्योंकि यहाँ पे फिर वो चीज़ें चेंज नहीं होने वाली हैं। तो इन सारी चीज़ों को फिलअप करने के बाद दोस्तों आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होता है। तो चलिए दोस्तों पहले हम इन चीज़ों को फिलअप कर लेते हैं और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर लेते हैं, जिससे आपको पता चल पाएगा कि आगे होना क्या है। गाइस जैसे ही आपने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट किया, तुरंत आपको ये पेज खुल के सामने आएगा और यहाँ पर दोस्तों इस पेज के ऊपर ही आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड लिख के सामने आ जाएगा। प्राइवेसी कंसर्न की वजह से दोस्तों मैंने इसको शो नहीं किया वीडियो में, लेकिन आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड दोनों लिख के सामने आ जाएगा। जैसे इस पेज को आप ऊपर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपके पास दोनों रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आ जाएगा। दोस्तों आप उस रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड को नोट करके रखें एक अलग पेज, पेज में, जिससे आपको अगर आगे काम हो या फिर अगर, अगर आपको दोबारा लॉगिन करना हो तो काम आ सके, या फिर आप किसी वजह से फॉर्म से लॉग आउट हो जाए तो वो काम आ सके। यहाँ पे दोस्तों आपको देखिए, यहाँ पे आप दोस्तों आपको सिग्नेचर और फोटो दोनों अपलोड करनी है। यहाँ पे दो गाइडलाइंस दी हुई है दोस्तों, उसको भी आपको पढ़ के इन चीज़ों को अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि guidelines for scanning the photograph and signature, ठीक है। तो यहाँ पे फोटोग्राफ, यहाँ पे फोटोग्राफ अपलोड करनी और यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करना है। तो इन चीज़ों को अपलोड करना है दोस्तों, ठीक है। चलिए हम इस चीज़ को, इस चीज़ को भी करके फॉर्म में आगे बढ़ते हैं। गाइज यहाँ पर फोटोग्राफ और सिग्नेचर की जो डिजायरेबल क्वांटिटीज या फिर डिटेल्स चाहिए वो चीज़ें मेंशन है। यहाँ पर आपकी पिक्सल की साइज दोस्तों, और यहाँ पर जो इमेज साइज होनी चाहिए वो 20 से 50 के बी के बीच होनी चाहिए। और इसी तरह सिग्नेचर का भी जो दोस्तों पिक्सल है वो 140 से 60 पिक्सल के बीच होना चाहिए और 10 से 20 के बी की फोटो की साइज होनी चाहिए। दोस्तों ये चीज़ अगर आपके पास पिक्सल उस फॉर्म में नहीं है तो आप डायरेक्ट गूगल, गूगल पे सर्च करिएगा टू रिड्यूस पिक्सल या फिर पिक्सल रिसाइजर करके करेंगे तो एक साइट ओपन हो जाएगी। वहां से आप किसी पे भी साइट पे भी नॉर्मली फोटो को अपलोड करके अपने डिजायर्ड वे में उसको इस पिक्सल में ढाल सकते हैं या फोटो को बना सकते हैं, तो आपका टाइम बच जाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला इन चीज़ों में। तो चलिए दोस्तों पहले मैं उस फोटो, सिग्नेचर और फोटोग्राफ को अपलोड करता हूं, फिर इस फॉर्म में आगे बढ़ते हैं।
गाइस जैसे ही आप फोटो और सिग्नेचर अपलोड करेंगे तुरंत नेक्स्ट जो पेज ओपन होगा वो डिटेल्स का ओपन होगा। और यहाँ पर दोस्तों आपकी क्वालिफिकेशन क्या है या फिर किस किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, आपकी कैटेगरी क्या है, अगर आप किसी तरह से डिसेबिलिटी से गुजर, गुजर रहे हैं तो वहाँ पे भी आपको चीज़ें बतानी है और यहाँ पर आपका रिलीजन लिखना है। इसी तरह आप अगर S M P C, S P M C I L के एम्प्लॉय रहे हैं तो उन चीज़ों को भी बताना है। और यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ जो पर्सनल डिटेल्स है, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और और फादर्स नेम, मदर्स नेम, इन सारी चीज़ों को आपको लिखना है, एड्रेस लिखना है। अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस जो पत्राचार का पता है वो अलग है और परमानेंट एड्रेस अलग है तो दोनों चीज़ें अलग-अलग फिल करिए। यदि सेम है तो आप डायरेक्ट कोई भी एक एड्रेस लिख के इस सेम एज पे क्लिक कर देंगे, same as address for correspondence, यहाँ पे इस बॉक्स पे क्लिक कर देंगे तो अपने आप एड्रेस फिलअप हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप यहाँ पर नॉर्मली अगर आपको अपना एक बार चेक करना है तो वैलिडेट योर डिटेल्स पे क्लिक करके चेक कर लेंगे। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों पहले मैं इन चीज़ों को फिल करके आगे बढ़ता हूँ वीडियो में। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों, आपको पूरी तरह से पूरी जानकारी मिलेगी। गाइस इस पेज पे आपको पोस्ट जो आपकी है वो फिलअप करनी है और यहाँ पर अपनी कैटेगरी को मेंशन करना। और यहाँ पे सबसे एक इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है दोस्तों कि यहाँ पर आपको एग्जाम सेंटर का भी ऑप्शन आएगा। अगर आप जो एक ही एग्जाम सेंटर का ऑप्शन आ रहा है तो जो भी आपको एग्जाम सेंटर चाहिए उस एग्जाम सेंटर को आप जरूर फिलअप करिए। और इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ मुझे आपको और दिखानी है, वो चीज़ आप भी आप देख लीजिए। गाइज यहाँ पर फॉर्म फीस मैंने आपको बताई थी कि छह सौ रुपये है, तो यहाँ पर सात सौ आठ लिख के आ रहा है। तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि ये सात सौ आठ रुपये, एक सौ आठ रुपये जो एक्स्ट्रा है वो क्या है। तो दोस्तों ये जीएसटी चार्जेस है। मैं आपको बता दूं कि फॉर्म, इस फॉर्म फीस में आपको एक सौ आठ रुपये जीएसटी चार्ज देना पड़ रहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा गलत है। फिलहाल मैं खुद, मुझे कल ही ये जानकारी मिल चुकी थी जब एक कैंडिडेट ने मुझे मेल किया था। तो ये बहुत ही ज़्यादा मतलब गलत है, क्योंकि आप फॉर्म फीस फिल करा रहे हो, क्योंकि बेरोजगारी में स्टूडेंट खुद फॉर्म फिल करता है और यहाँ पर एक सौ आठ रुपये जीएसटी चार्ज, जो कि बहुत ही गलत है, क्योंकि ये चीज़ें देख रहे हैं जैसे आपकी choose the address for GST invoice, तो ये चीज़ें थोड़ी सी गलत लगी दोस्तों। फिलहाल फॉर्म को फिलअप करते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए फॉर्म को नेक्स्ट पे फिलअप करते हैं। दोस्तों उस पेज पर ओके होने के बाद अब आप आ जाएंगे इस पेज पे। यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका डिप्लोमा कब का है, अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो कब किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन है तो कब की है, और किन किन चीज़ों के बीच आपने मतलब किस किस ईयर्स के बीच में किया है, इन सी चीज़ों को भी आपको फिलअप करना है। और यहाँ पर दोस्तों अगर आप कहीं पे और एक्सपीरियंस है आपके पास तो इन सारी चीज़ों को भी आपको फिलअप करना है। हालांकि ये मैंडेटरी नहीं है, आवश्यक नहीं है, अगर आपने किया है तभी इसको फिलअप करना है। और अदर्स डिटेल में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कई सारी चीज़ें दी हुई, यहाँ पे आपको नो नो करते हुए चले जाना। और कौन सी लैंग्वेज आप जानते हैं, अगर आप पहला लैंग्वेज आपको हिंदी जानते हैं तो हिंदी रीड राइट स्पीक कर सकते हैं। एक लैंग्वेज आपको भरना जरूरी है, आवश्यक है, सेकेंड लैंग्वेज आपके लिए ऑप्शनल है। तो इन सारी चीज़ों को भी आप फिलअप करके इस चीज़ को सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं, या फिर वैलिडेट योर डिटेल्स पे क्लिक करके एक बार आप इस डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों पहले मैं इन चीज़ों को फिल कर लेता हूँ, फिर इसके बाद फॉर्म में आगे बढ़ते हैं।
गाइस जैसे ही आप वहां पे नेक्स्ट करेंगे तो एक पेज आपके सामने ओपन होगा और उस पेज पे दोस्तों आपके जो एप्लीकेशन FORM का प्रीव्यू दिखाया जाएगा। तो उस प्रीव्यू में दोस्तों आप सारी चीज़ों को एक बार फिर से रिमाइंड कर सकते हैं कि कोई चीज़ ऐसी है जो आपसे गलत फील हुई है, तो इन सारी चीज़ों को आप फिर से एक बार चेक कर सकते हैं और इन चीज़ों को फिर से अगर गलत है तो उसको सही कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि इसी तरह का एक प्रीव्यू आपके पास सामने भी आएगा और इस चीज़ों पर मतलब सारी चीज़ों को आप फिर से चेक कर लीजिए कि कौन कौन सी चीज़ें गलत है और कौन कौन सी चीज़ें सही हैं। एक बार रीचेक कर लीजिए FORM को। और दोस्तों साथ में डिक्लेरेशन भी कुछ है, वहां पे भी आपको बॉक्स में चेक करना है और फोटो के नीचे भी एक बॉक्स बना हुआ है छोटा सा, वहां से भी आपको चेक करना है और सिग्नेचर के नीचे भी आपको एक बॉक्स बना हुआ है, वहां पे आपको आई कंफर्म करना है कि that is my photo and that is my signature. उसको क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आप सारी डिटेल सही है तो फाइनल सबमिट FORM को करना है। गाइस जैसे ही आप वहां पे सबमिट करेंगे FORM को, यहाँ पे आपका अपलोड्स खुल जाएगा। अपलोड वाला सेक्शन यहाँ पे जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, अपलोड वाला सेक्शन खुल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको लेफ्ट थंब इंप्रेशन और हैंड रिटन डिक्लेरेशन, इन दोनों चीजों को दोस्तों आपको डालना है, करना है। लेफ्ट थंब इंप्रेशन दोस्तों आप कहीं से भी लेफ्ट थंब इंप्रेशन बनवा के इसको अपलोड करना है और हैंड रिटन जो डिक्लेरेशन है दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं कि कैसे आपको हैंड रिटन डिक्लेरेशन लिख के और कैसे कैसे अपलोड करना है, इन चीजों को मैं आपको बना के एक बार दिखा देता हूं। गाइज यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस दी हुई है जो आपको मैं मोटा मोटा बता देता हूँ कि जो आपको डिक्लेरेशन करना है दोस्तों वो कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि कैपिटल लेटर में कर देते हैं साइजें, तो कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए वो चीज़ें। और दोस्तों यहाँ पर कुछ साइजें दी हुई है, उन साइजों के अकॉर्डिंग आपको डिक्लेरेशन बनाना है, स्कैन करना है और आपको व्हाइट पेज में लिखना है और ब्लैक पेन से आपको वो लिख के स्कैन करना है। दोस्तों वो डिक्लेरेशन कैसे लिखना है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, वरना आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी, उस चीज़ों को भी मैं लिख के बता दे रहा हूँ। गाइस जो आपके डिक्लेरेशन का फॉर्मेट होना चाहिए कुछ इस तरह होना चाहिए। यहाँ पर आपको दो मैंने ब्लैक किया है दोस्तों, यहाँ पे आप नाम आई सन ऑफ अपने पिताजी का नाम या फिर जिसका भी नाम लिखना है आपको, और यहाँ पर नेम और यहाँ पर अपना सिग्नेचर, और दोस्तों यहाँ पे आप जिस डेट में आप FORM को फिलअप कर रहे हैं वो डेट होनी चाहिए। दोस्तों एक बार इसको आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। और यहाँ पर दोस्तों सबसे बड़ी ध्यान देने वाली बात है कि मैंने सिर्फ यहाँ पे टेक्निकल ऑपरेशन इलेक्ट्रिकल के लिए लिखा है, जहाँ पे यहाँ पे जो भी आपकी पोस्ट है दोस्तों वो आप पोस्ट फिलअप कर लीजिएगा। बाकी जो चीज़ें देखिए आप खुद समझ सकते हैं कि जो चीज़ आपको चेंज करनी है वो चीज़ें आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। मैंने एक फॉर्मेट बना के आपको दे दिया है दोस्तों, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस चीज़ को सेम ऐसे it is white colour के पेपर में ब्लैक कलर की पेन से एज it is उतार के डिक्लेरेशन बना दीजिए और इसको इस, स्कैन करके जो डिजायर्ड पिक्सल्स और साइज है उसमें लेके अपलोड कर दीजिए और इसी तरह थंब थंब इंप्रेशन को भी अपलोड कर दीजिए। दोस्तों जैसे ही हमने अपलोड्स कर लिया, अब हम पेमेंट पेज पे आ गए हैं। पेमेंट पेज पे दोस्तों हम जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था, FORM फीस जनरल ओबीसी के लिए 600 है और जीएसटी चार्ज एक सौ आठ रुपये है। और यहाँ पर सिक्योरिटी कोड आपको फिल करने, यहाँ फिल करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट करना होगा, ठीक है। तो पहले मैं सिक्योरिटी कोड फिल करता हूँ और सबमिट करता हूँ। गाइस जैसे ही आप इस पेमेंट पेज पे आते हैं आपके पास कई ऑप्शन आ जाते हैं, चाहे आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर लीजिए, चाहे आप डेबिट कार्ड से पेमेंट कर लीजिए, जैसे भी आप पेमेंट करना चाहें आप यूपीआई के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं। सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं यहाँ पर, आप पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं सारी पेमेंट डिटेल्स फिल करके सबमिट करता हूँ। गाइस जैसे ही आपने पेमेंट की, आपके पास एक नया पेज ओपन होकर आएगा और वहाँ से आप ई रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों आपके पास एक मैसेज भी आ गया हुआ आपके प्राइमरी फ़ोन नंबर पे कि आपकी पेमेंट रिसीव हो चुकी है और सारी चीज़ें आपकी कंप्लीट हो गई हैं। गाइस जैसे ही आप अपनी पेमेंट कंप्लीट करते हैं और अपना जो ई रिसिप्ट है वो डाउनलोड कर लेते हैं, इसके बाद अगर आपको एप्लीकेशन FORM डाउनलोड करना है तो दोस्तों फिर से आप उसी साइट पे जो मैंने लिंक पे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी साइट पे आप दोबारा आइएगा और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड फिल कर लीजिएगा और आपको एप्लीकेशन FORM डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों आपको ध्यान रखना है ई रिसिप्ट और एप्लीकेशन FORM दोनों को सेव रखना है, कहीं पे भी हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी आप कहीं पे भी सुरक्षित रखना है ताकि अगर आपको फिर कभी जरूरत पड़े तो काम आ सके। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पूरा फुल प्रोसीजर आपको समझ में आया होगा। इसके अलावा भी दोस्तों आपको किसी तरह की हेल्प चाहिए, कोई और वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। जो भी लोग FORM को फिलअप नहीं कर रहे MOBILE फ़ोन में फिलअप कर सकते हैं, आप घर बैठे फिलअप कर सकते हैं। आपको कोई भी साइबर कैफे या किसी भी जगह जाने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास नॉर्मल लैपटॉप नहीं है तो आप MOBILE फ़ोन से भी FORM को फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही। इसी तरह की वीडियो पाने के लिए चैनल बने रहे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करके देखिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की NOTIFICATION आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही। Thanks for watching this video, see you next time.